ये आत्मा वो ताकत है जिसको आप पहचान नहीं पा रहे। सबके अंदर यही विराजमान है। चाहे आप प्रधानमंत्री को देख लीजिए, राष्ट्रपति को देख लीजिए, किसी भी जीव को देख लीजिए, चाहे कितने भी ऊंचे पद के ऊपर बैठा हो, चाहे कितना भी ताकतवर शरीर हो, चाहे कितना भी मजबूत आदमी हो, चाहे कितनी भी कलाएं लिए हुए हो, चाहे कितना भी अलग हो संसार से, चाहे कितना भी विशालकाय हाथी जैसा हो, डायनासोर जैसा हो, चींटी जैसा प्राणी हो, या और भी सूक्ष्म जीव हो, या और सूक्ष्मदर्शियों से देखे जाने वाले जीव हों, सबके अंदर वो आत्मा विराजमान है। वो ये नहीं कि हाथी के अंदर भारी आत्मा होगी, चींटी के अंदर हल्की आत्मा होगी। ये विचार जो है ये भ्रम पैदा करते हैं। ये विचार जो आपकी खोज में रुकावट पैदा करते हैं, मन के अंदर शंकाएं पैदा करते हैं, मन के अंदर दुविधा पैदा करते हैं कि हाथी के अंदर वो आत्मा, चींटी वाली आत्मा कैसे आ सकती है, इतना सा कैसे हो सकता है, ये तो असंभव है बिल्कुल। मानव की, इतने बड़े मानव की आत्मा एक छोटे से कीड़े में कैसे जा सकती है? ये जो प्रश्न उत्पन्न होते हैं, इस प्रकार का जो खेल चलता है मन के अंदर, ये भ्रम पैदा करने वाला है, क्योंकि उसने स्वयं कहा है ये आत्मा सब जगह विराजमान होती है और आत्मा इतनी ताकतवर होती है, इसको न कोई घटा सकता न कोई बढ़ा सकता। जब ये आत्मा शरीर से निकल करके जाती है, प्रधानमंत्री भी मर जाता है, पशु पक्षी भी मर जाते हैं, पेड़ पौधे भी मर जाते हैं, जीव जंतु भी मर जाते हैं, आकाश के तत्व भी मर जाते हैं, समुद्र की वहेल भी मर जाती हैं। इस आत्मा के अंदर इतनी शक्ति होती है कि जब ये शरीर छोड़ता है तो इस शरीर को मिट्टी का ढेर हो जाता है और पांच तत्व अपने आप बिखर जाते हैं। चाहे जलाओ ना जलाओ, जंगल के अंदर देखो कितने जानवरों की अपने आप क्रियाएं हो जाती हैं, शरीर अपने आप समाप्त हो जाते हैं। कितने भारी भारी शरीर होते हैं, सागर के अंदर देखो कितने बड़े बड़े जीव होते हैं। जब वो आत्मा शरीर को छोड़ करके जाती है, अपने आप ही क्रियाएं हो जाती हैं। ये प्रकृति का खेल है। ये प्रकृति जो चल रही है, जो सदा से है, थी और रहेगी, क्योंकि परमात्मा के साथ इसका तालमेल है। इस प्रकृति के बिना कोई भी न शरीर होगा, ना था ना है। तो कभी आपको ये प्रकृति बड़ी नजर आने लगती है, कभी परमात्मा बड़ा नजर आने लगता है, कभी माँ जगदम्बा बड़ी नजर आने लगती है, कभी पिता परमेश्वर बड़ा नजर आने लगता है। हम इसका बैलेंस न बनाते हुए, हम इसको ध्यान के अंदर न देखते हुए, एक एक चीज़ का महत्व न समझते हुए हम इसके अंदर बुरी तरह से फंस जाते हैं और साधना को छोड़ करके बस भाग लेते हैं दूसरी ओर। लेकिन हमें साधना के बिना न कुछ प्राप्त हुआ है, न कोई प्राप्त होगा। कितना भी हाथ पैर मारें, कितनी भी पुस्तकें पढ़ें, कितना भी जोर लगाएं, कितने भी विचारों को इधर उधर दौड़ाएं, घुमाएं, साधना के बिना नहीं हो सकता। और जब आप साधना बड़ी सावधानी के साथ करोगे, एक एक श्वास को पकड़ करके करोगे, मन को साक्षी बना करके साधना करोगे, मन को देखते हुए साधना करोगे, फिर हिलने को जगह नहीं होगी। आपका जो ये शरीर है, मन है, इसका तालमेल, ये दोनों ताकतवर चीज़ें हैं, क्योंकि इंद्रियां भी ताकतवर हैं। ये इंद्रियां इधर उधर ले जाती हैं जीव को और इस शरीर को भटकाने लगती हैं। ये मन कहता है उठो, वहाँ अच्छी चीज़ें भोजन मिल रहा है, वहाँ अच्छी चीज़ें भोगने की मिल रही हैं, वहाँ चल के इनका भोग भोगेंगे, अच्छे इस्तेमाल करेंगे और मौज उड़ाएंगे। वहाँ जा कर के देखेंगे कि अगर एक ही चीज़ को बार बार इस्तेमाल करेंगे, बार बार इस्तेमाल करेंगे, उससे ये शरीर और मन दोनों उबने लगते हैं। पहले वो चीज़ बहुत अच्छी लग रही थी, थोड़े दिनों बाद वो चीज़ बहुत बुरी लगने लगती है। ये मन का खेल है, ये मन के अधीन सब कुछ है, ये मन का चलाए हुए चल रहा है। लेकिन जब हम इन दोनों मजबूत चीज़ों के ऊपर पकड़ करेंगे, मन के ऊपर भी और शरीर के ऊपर भी, जब दोनों का हम ध्यान रखेंगे, दोनों को ध्यान रखते हुए देखेंगे, तो फिर रास्ता खुलने लगेगा, सुरत ऊपर उठने लगेगी, जागने लगेगी और ध्यान लगने लगेगा। जब आप सुमरण करोगे चढ़ाई शुरू हो जाएगी, एक एक चक्कर को भेदते हुए आगे बढ़ोगे और ध्यान जब आप करोगे तो वो ठहराव देगा।
कि इस जहाँ हम स्थित हो गए, जहाँ हमारी स्थिति हो गई, जहाँ हमारी चढ़ाई शुरू हो गई, उस चढ़ाई तक हम वहाँ तक पहुँच जाएं और उससे नीचे ना गिरें। ये ध्यान का कार्य है कि हमारे अंदर स्थिरता आ जाएगी, हमारे अंदर एक ठहराव आ जाएगा, हमारे अंदर इतनी अक्षमता पैदा हो जाएगी कि हम नीचे की स्थिति में, नीचे के लोकों में ना गिरें, ऊपर ही उठते चले जाएं। ये कार्य ध्यान का है। जिस प्रकार से हम कुएं के अंदर से हम वो बकेट खींचते हैं, बाल्टी खींचते हैं, तो एक ऐसे उठाते रहते हैं, खींचते रहते हैं और रस्सी को पैर के नीचे दबाते रहते हैं। पैर के नीचे दबाने से क्या होगा, अगर हाथों से रस्सी छूट भी गई, एकदम से वो नीचे जाने लगेगी जब बाल्टी, तो पैर के नीचे जो रस्सी दबी हुई है वो उसको नीचे नहीं गिरने देगी, और जब वो नीचे नहीं गिरेगी तो स्थिति वहीं रह जाएगी और फिर उठा करके खींचने लगेंगे। वही कार्य इसके तालमेल का है, ध्यान और सुमरण के तालमेल का। जब ये ध्यान और सुमरण का तालमेल होने लगेगा तो जीव की जागृत अवस्था अनुभव होने लगेगी। देवता पीछे पीछे घूमेंगे, बुलाने की आवश्यकता ये दिक्कत हुई है, मुझे तो नहीं होगी।
उसको नहीं।
जो ये भ्रम है ना, इसको आप जितना जल्दी हो उतना त्याग दो। साधारण लोग हों चाहे असाधारण लोग हों, चाहे अवतार हों, चाहे देवता हों, चाहे कुछ भी हो, कैसे भी हो, एक न एक दिन शरीर का त्याग करना ही पड़ता है। और जब शरीर का त्याग होगा तो रास्ता आगे का चाहिएगा, वहाँ भजन चलेगा, वहाँ सुमरण चलेगा, सांसारिक वस्तुएं नहीं चलेंगी। ये जीव आप कितना भी कोशिश करो, जब तक ये पाप पुण्य की इससे परत नहीं हटेंगी, हल्का नहीं होगा। जिस प्रकार से आपने एक गुब्बारा देखा होगा, जन्मदिन मनाते होगे ना आप बच्चों का, वो गुब्बारे देखे होंगे, जब आप उसके अंदर हवा भर दोगे और उसको खोलोगे वो अपने आप उड़ जाएगा। उसी प्रकार से ये आत्मा है, जब आप इसके अंदर भजन की वायु भरोगे अपने आप उड़ने लगेगी, ये परत हटा दी जाएंगी पाप पुण्य की, जागृत होने लगेगी। जितनी जागृत होगी उतना ही वेग तेज होगा, उतनी ही उड़ान तेज होगी। मैं ये जो बोल रहा हूँ इसका ये अर्थ नहीं कि आप ध्यान में बैठ करके उड़ने का प्रयत्न करो, ये अर्थ नहीं है। इसका ये अर्थ है कि आप ध्यान में बैठ करके सुमरण करो, जितनी भी सांसारिक बातें हैं, जितने भी रास्ते में दिखाई देने वाली चीज़ें हैं, जितने भी रास्ते में अनुभव होने वाले हैं, जितने भी रास्ते में स्वप्न दिखाई देते हैं, कोई देवी देवता नजर आता है, कोई और वस्तुएं नजर आती हैं, कोई और चीज़ें नजर आती हैं, कुछ भी कैसा भी हो, आपको वहाँ ठहरना नहीं है।